Hello friends, welcome back to my YouTube channel. मैं Rama kaushal. तो चलिए आज ladies socks बनाते हैं, बहुत ही सुंदर है और बहुत जल्दी बनकर तैयार भी हो जाती है। तो चलिए इसे स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आज हम जो ये पैरी बनाएंगे, ये बनाएंगे ओसवाल के धागे से, ठीक है। Oswal Paris beauty hand knitting yarn, ये फोर प्लाई का धागा है और मैं जो है इसे ग्यारह नंबर से बनाऊंगी, ठीक है। और जो एक गोले का वेट है वो सौ ग्राम है, ठीक है फ्रेंड्स। और देखिए मैं इसको पाँच नंबर के लिए बनाऊंगी, लेकिन आप छः नंबर वाले भी इसे पहन सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने फंदे डालेंगे। हम फंदे डालने के लिए हम अपने धागे को ट्रिपल फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से देखिए ये हमारा पहला स्टिच हो गया और देखिए उसके बाद एक, और इसमें हम मोती कुंडे डालेंगे, ठीक है, इस तरह से। ये देखिए दोबारा देखिए, तो इस तरह से मैं अपने मोती कुंडे डालते हुए जाऊँ और मैं ये चौबीस जोड़ डालूंगी, ठीक है। तो चौबीस जोड़ हो गए मेरे, तो फोर्टी एट स्टिचेज जो है वो टोटल हो जाएंगे, ठीक है।
तो ये देखिए मेरे 24 जोड़ जो है यहाँ कंप्लीट हो गए हैं। इसके बाद मैं इसकी नेक्स्ट सिलाई में आती हूँ जो मैंने पूरी उल्टी बनानी है, ठीक है। तो मैं इसे उल्टे किस तरह से बनाऊंगी, ये देखिए। और ये जो सिलाई है हमने बिल्कुल आराम से निकालनी है इस तरह से, ठीक है। इस तरह से मैं इसको उल्टा बनाते हुए अपने लास्ट तक जाऊंगी। अब देखिए मैं इसे बनाते हुए यहाँ तक पहुँच गई हूँ। तो यहाँ पर मैं ये दो का लास्ट में, क्योंकि देखिए ये एक स्टिच मेरा एक्स्ट्रा था, तो यहाँ दो का एक हम इसे कर लेंगे, ठीक है। अब आती हूँ मैं इसकी राइट साइड पे।
तो सीधी साइड में आ गई हूँ और यहाँ से मैं अब इसमें थोड़ा सा बॉर्डर बनाऊंगी अपने आठ सिलाइयों का, ठीक है। तो पहली सिलाई देखिए मैं उल्टी बनाते हुए जाऊंगी, फिर दूसरी सिलाई फिर उल्टी बनाऊंगी। तो इस तरह से आठ सिलाइयाँ मैं अपनी कंप्लीट कर लूँगी बॉर्डर।
तो अब देखिए ये चार आठ सिलाइयाँ बना बन के जो है कंप्लीट हो चुकी है। तो आठ सिलाइयाँ देखिए, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। चार जो है हमारी सीधी साइड से है और चार हमारी उल्टी साइड से है। आगे किस तरह से मैं डिजाइन डालूंगी, तो देखिए यहाँ पर मैंने पहला स्टिच अपना ऐसे ही उतारना है, धागा अपनी साइड, एक दो तीन चार पाँच छः,
तो देखिए स्टार्टिंग में मैं उल्टे बनाते हुए इक्कीस फंदे जो है उल्टे उल्टे बनाऊंगी।
ठीक है, इक्कीस स्टिच मैंने इस साइड और इक्कीस स्टिच मैंने इस साइड रखने हैं। और बीच के जो हमारे चार स्टिच हैं ये देखिए यहाँ पर, और बीच के जो हमारी ये छः स्टिच हमने सीधे बनाने हैं, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर, यहाँ पहले हमने जाली डालनी है, धागा उस साइड और ये ऐसे, ठीक है। दोबारा देखिए ये हमारा उल्टा स्टिच है इस तरह से और सिलाई के ऊपर से इस तरह से, ठीक है। तो ये एक दो तीन, चार, पाँच और ये छः। छः स्टिच हमने सीधे बनाए, फिर धागा देखिए अपनी साइड और इसके ऊपर से एक और जाली डाल दी, ठीक है। ये देखिए धागा अपनी तरफ और इस तरह से। और अब हमने एक, दो, तीन, चार, उन्नीस, बीस, ठीक है, धागा उस साइड किया और लास्ट का घर सीधा और इक्कीस, ठीक है। ये इस तरह से बनाने हैं। अब आते हैं हम इसकी रॉन्ग साइड पे, तो इसकी जो रॉन्ग साइड है ये पूरी उल्टी बनते हुए जाएगी। तो ये उल्टी सिलाई कंप्लीट हो चुकी है। अब आते हैं हम इसकी सीधी साइड पे। अब देखिए पहला स्टिच ऐसे ही उतारना है आपको, और ये जो हमने इक्कीस स्टिच जो है अपने उल्टे बनाए थे, अब ये हमारे बाईस हो जाएंगे, ठीक है। तो देखिए दो, तीन, बीस, ये देखिए इक्कीस, और ये देखिए यहाँ पर हमने जाली डाली थी, ये भी अब हमने उल्टा ही बनाना है, ठीक है। और यहाँ दोबारा से एक इस तरह से जाली डाली और ये छह घर हमारे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच और एक ये छः, ठीक है। छः घर सीधे बनाने के बाद अब धागा अपनी तरफ किया और इसके ऊपर से दोबारा एक जाली डाली, ऐसे, ये उल्टा, ठीक है। तो इसमें आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है फ्रेंड्स,
हमारे जो बीच के ये छः स्टिच हैं सीधे, ये हमारे सीधे ही आएंगे और छः ही रहेंगे, ठीक है। इधर और उधर दोनों साइड एक एक स्टिच जो है हमारा बढ़ता रहेगा। जैसे पहले इक्कीस था, फिर बाईस हो जाएंगे, फिर तेईस हो जाएंगे, फिर चौबीस हो जाएंगे। तो इस तरह हमें इसे बनाते हुए जाना है।
तो ये सीधी साइड मेरी कंप्लीट हो गई है। अब आती हूँ मैं इसकी रॉन्ग साइड पे। जो ये उल्टी सिलाई है ये मुझे पूरी उल्टी बनाते हुए इसे जाना है, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स ये मेरी उल्टी सिलाई है, तो मैं यहाँ तक इसे बनाते हुए आई हूँ। अब देखिए थोड़ा सा मुझे आपको यहाँ बताना था, ये हमारा जाली वाला स्टिच है, ठीक है। तो इसे मुझे इस तरह से ही बनाना है। अब ये छः घर, एक, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः। अब देखिए छः के बाद मेरा जो ये वाला जाली का स्टिच है देखिए किस तरह से आ रहा है, ठीक है। हम इसे इस तरह से बनाएंगे, ये देखिए ऐसे, इसे ऐसे नहीं बनाना है, इसे यहाँ से इस तरह से बनाना है, इस तरह से, ठीक है। तो ये सिलाई मैं कंप्लीट करूंगी अपनी। तो ये देखिए उल्टी सिलाई मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब आती हूँ मैं इसकी सीधी साइड पे, ठीक है। पहला स्टिच आपने इस तरह से उतारा धागा अपनी तरफ किया। अब देखिए पहले हमारे ये इक्कीस स्टिच थे, उसके बाद हमारे ये बाईस हुए और अब हमारे ये तेईस हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ देखिए फ्रेंड्स, दोबारा हम यहाँ पर आ गए हैं। तो ये जिसमें हमने जाली बनाई ये हमने उल्टा बनाया, इसके ऊपर दोबारा यहाँ पर एक स्टिच इस तरह से बढ़ाया और छः घर सीधे, एक दो तीन चार पाँच और एक ये छः, ठीक है। अब हम यहाँ पर जाली डालेंगे, धागा अपनी तरफ किया और यहाँ पर उल्टा। अभी हमारी ये एक और दो जाली हुई है, ठीक है, तीसरी हमारी यहाँ पर है। तो इस तरह से मुझे ये वाली जालियाँ हैं वो पांच बनानी है। तो अब देखिए यहाँ पे एक दो तीन चार और एक ये पांच, पांच जालियाँ जो है हमने ये बना ली है। अब पांच जालियाँ बनने के बाद देखिए यहाँ पे ये बनाया इस तरह से और यहाँ पर एक जाली डालनी है, ठीक है। यहाँ हमारी सीधी साइड है, तो ये एक दो और ये तीन, तो ये तीन सीधे बनाने के बाद हमने यहाँ पर देखिए एक इस तरह से जाली डालनी है, ठीक है। ये देखिए धागा हमारा इस साइड है और ये ऐसे, और अगला एक दो और ये तीन, ठीक है, तीन से सीधे बनाए। उसके बाद धागा इस साइड और यहाँ पर एक जाली ऐसे। अब इस पूरी सिलाई को हम उल्टा उल्टा बनाएंगे।
इसके बाद मेरी जो नेक्स्ट सिलाई आएगी उल्टी, वो भी मुझे पूरी उल्टी बनाते हुए जाना है।
तो अब देखिए मैंने सीधी साइड ये इतनी बना ली है, यहाँ तक आ गई हूँ मैं। अब यहाँ पर ये वाला स्टिच भी उल्टा बनाऊंगी, जाली वाला, यहाँ एक जाली डालूंगी इस तरह से, ठीक है। और ये एक दो और एक ये तीन, ये देखिए तीन स्टिच बनाए सीधे और यहाँ पर जाली डाली इस तरह से, ये देखिए इस तरह से। अब ये जो बीच का स्टिच जहाँ हमने जाली डाली है इसको हमने सीधा बनाना है ऐसे। फिर दोबारा एक जाली यहाँ डालनी है और ये तीन स्टिच सीधे, एक दो और एक ये तीन। उसके बाद देखिए यहाँ पर फिर हमारी जाली आएगी, धागा अपनी साइड किया और ये उल्टा बनाया ऐसे। तो ये पूरी सिलाई जो है मैंने उल्टी निकालनी है अपनी, मेरी सीधी साइड है तो ये मैं पूरी सिलाई अपनी उल्टी बना लेती हूँ। उसके बाद फिर इसके बाद मेरी उल्टी सिलाई आएगी जो मैं पूरी उल्टी कंप्लीट करूँगी। तो अब देखिए मैं इसकी सीधी सिलाई बनाते हुए आ गई हूँ यहाँ पर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये उल्टा, अब ये जाली वाला घर यहाँ उल्टा। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, यहाँ पर हमने एक इस तरह से फंदा बढ़ाया, जाली डाली, एक दो और ये तीन। अब ये देखिए हमारे जो बीच के तीन स्टिच आ रहे हैं ये हमारे सीधे ही आएंगे, ठीक है। और हमारे जो घर है वो बीच में बढ़ेंगे, बीच में हमारे फंदे बढ़ेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पर देखिए मुझे जाली डालनी है। देखिए पहले हमारी यहाँ जाली थी, अब मुझे यहाँ जाली डालनी है, ठीक है। तो ये एक, दो और ये तीन, ठीक है। यहाँ देखिए पहले मेरा एक स्टिच था, उसके बाद हमारे यहाँ पर अब तीन स्टिच आ गए हैं सीधे। अब मुझे यहाँ जाली डालनी है और ये एक, दो, तीन, ठीक है, ये सीधे बनाए। उसके बाद यहाँ जाली डाली और ये पूरा उल्टा बना दिया, ठीक है।
तो देखिए आपने इसी तरह से सारी सिलाइयाँ रिपीट करनी है, ठीक है। अब बीच में देखिए, आप बीच में ध्यान दीजिए, इधर और उधर हमारे तीन तीन स्टिचेस रहेंगे, ठीक है। और बीच में हमारे जो हम जालियाँ डाल रहे हैं वो स्टिच हमारे बढ़ते रहेंगे।
तो देखिए ये चौदह जालियाँ मेरी ये बनेगी, ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ, आठ जालियाँ बनी है ना अभी। तो ये मैंने चौदह जालियाँ बनानी है। और जो ये वाली हैं, ये वाली बीच में हमारी ये वाली जो है नौ जालियाँ होनी चाहिए, ठीक है। तो एक, दो, तीन, अब ये तीन जालियाँ डली है। तो इसी तरह मैं इसकी नौ जालियाँ बनाऊंगी। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर ये जालियाँ डाल दी है, तो उसको एक बार हम गिन लेते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह और एक ये, ये देखिए ये वाली, ठीक है, ये चौदह। तो चौदह जालियाँ मेरी यहाँ तक बन गई है।
अब इसके बाद मुझे जाली नहीं बनानी है, ठीक है, और ना ही अपने स्टिच बढ़ाने हैं। तो ये जो है देखिए यहाँ पर ये चार तीन जो घर हमारे बीच में थे ये हमने उल्टे बनाने हैं, ठीक है। इसके साथ जो जाली वाला है ये देखिए जिसमें मेरी जाली पड़ी है, ये भी मुझे उल्टा बनाना है। और यहाँ से जालियाँ गिननी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और एक देखिए ये भी उल्टा बनाया, ये नौ, ठीक है, नौ जालियाँ पड़ चुकी हैं मेरी।
हमने ये जाली वाला नहीं गिनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह और एक पंद्रह, ठीक है। पंद्रह जो मेरे यहाँ स्टिच है देखिए यहाँ पर पंद्रह, पंद्रह फंदे जो है मेरे ये बीच में ये बड़े हैं, बड़े हैं, ठीक है। तो अब मैं देखिए इनको उल्टा ही बनाऊंगी। तो सात और सात चौदह और एक पंद्रह, तो मैं बीच के सात घर जो है ये उल्टे बना लूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से। अब देखिए इस सेंटर का घर है, ये मैंने इस तरह से बना लिया है, ठीक है। तो इससे मैं वापस लेती हूँ और धागा उस साइड किया और ये सीधा, ठीक है। तो अब देखिए, अब मैं इधर को नहीं बनाऊंगी, यहीं से वापस जाऊंगी, ठीक है। तो अब देखिए हम यहाँ टोटल स्टिच अपने गिन लेते हैं कितने आए हैं ये, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस और ये बत्तीस चौंतीस छत्तीस अठतीस चालीस और ये बयालीस चौवालीस पैंतालीस छियालीस और एक ये सैंतालीस, ठीक है। फोर्टी सेवन स्टिच जो है मेरे ये एक साइड आए हैं और यहाँ पर जो है मेरे फोर्टी सिक्स स्टिच आएंगे, ठीक है। क्योंकि देखिए ये सेंटर का घर है, यहाँ पर हमने एक बढ़ाया था तो हमारा एक स्टिच जो यहाँ पर बढ़ा है, तो हमारे ये बराबर नहीं आएंगे, एक साइड ज़्यादा आएंगे और एक साइड कम आएंगे। तो आपने यहाँ पर, यहाँ से अब आपने वापस जाना है इस तरह से, ठीक है। और मुझे ये उल्टे बनाते हुए जाना है, ये देखिए यहाँ पे, तो मैं इसे उल्टे बनाते हुए जाऊंगी। तो इस सिलाई को मैं उल्टा बना लेती हूँ। तो ये उल्टी उल्टी सिलाई मेरी यहाँ कंप्लीट हो गई है इस तरह से। मैं वापस जाऊंगी, ठीक है। देखिए या तो आप अलग से एक सिलाई लगा लीजिए या आप इस सिलाई में बुन लीजिए, जिस तरह से आपको ठीक है उसी तरह से आप इसको दोबारा से बुन सकते हैं, ठीक है। मैंने तो एक सिलाई एक्स्ट्रा लगाई है। तो देखिए यहाँ से लेकर अब हमने अपनी छः सिलाइयाँ, ठीक है, छः का मतलब हो गया हमारा बारह सिलाइयाँ, वो बनानी है उल्टी उल्टी, ठीक है। एक तो हमारी बन गई, दूसरी हमारी ये उल्टी आ गई, तीसरी मैं अब दोबारा उल्टी बनाऊंगी। तो इस तरह से करके मैं अपनी बारह सिलाइयाँ जो है वो कंप्लीट करूंगी। देखिए मैं यहाँ पर आई हूँ अपनी सीधी सिलाई बनाते हुए, ठीक है। अब ये जो लास्ट का है ये धागा उस साइड किया और ये बनाया हमने सीधा इस तरह से, ठीक है। या हमारे जो एजेस है बिल्कुल साफ आने चाहिए ताकि हम इसको जब सिलेंगे तो ये हमारी यहाँ पर सफाई आए। अब इसकी उल्टी साइड, तो अब देखिए एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है, ये मेरी छठी सिलाई है। तो यहाँ से अब मैं वापस जाऊंगी इस तरह से, ठीक है। मैं सीधा बुनते हुए उस साइड से आई हूँ, ये मेरी ग्यारहवीं सिलाई थी इसमें, ठीक है। अब ये जो बारहवीं सिलाई है ये मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह से दो का एक, ये एक, दो, तीन, ये वापस लिया और ये चार। इस तरह से चार स्टिच यहाँ पर घटा देने हैं, ठीक है? और इसके बाद मैं इसे दोबारा देखिए यहाँ पर उल्टा बनाते हुए जाऊँगी और इसके ऊपर आठ सिलाइयाँ और बनाऊँगी, ठीक है? तो चार हमारी एक साइड से और चार हमारी दूसरी साइड से तो ये आठ सिलाइयाँ मेरी कंप्लीट हो जाएँगी। यहाँ से लेकर यहाँ तक हमारी ये दस सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं तो हम इसको एक बार गिन लेते हैं यहाँ से। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दसवीं, ठीक है? ये जो दसवीं सिलाई है ये मेरी इस साइड से आ रही है और मुझे यहाँ पर ख़त्म करना है इसे, ठीक है? अब देखिए मैं यहाँ पर क्या करूँगी, तो ये देखिए इस तरह से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ और ये सात, इसको वापस, ठीक है? तो देखिए मैंने यहाँ पर सात स्टिच जो कटा दी है और ये जो स्टिच मुझे कटानी है थोड़ी लूज कटाने हैं, ठीक है? टाइट नहीं कटाने हैं आपको, ये ये आपको लूज बंद करने हैं, ठीक है फ्रेंड्स? और ये स्टिच आपने छोड़ देने हैं, उसके बाद आपने दूसरा बनाना स्टार्ट करना है, ठीक है? तो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ बता देती हूँ। देखिए हमने यहाँ से लेकर यहाँ तक, यहाँ तक ये देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, ठीक है? ये मेरी सात सिलाइयाँ इस साइड से आ रही हैं, ठीक है? तो मेरी सात सिलाई इस साइड से आ रही है। उसके बाद मैंने ये देखिए यहाँ चार कटाए, उसके बाद मैंने चार सिलाइयाँ और बनाई और मैंने फिर दोबारा यहाँ से यहाँ तक सात स्टिच जो है ये कटा दिए, ठीक है? तो ये देखिए हमारे इस तरह से आएगा। जितने स्टिच आप, जितनी सिलाइयाँ आपकी यहाँ पर आ रही है, अगर आपकी आठ सिलाइयाँ आ रही है तो आप यहाँ पर आठ स्टिच कटाइए, छः आ रही है छः कटाइए, पाँच आ रही है पाँच कटाइए, ठीक है?
अब देखिए आप सोच रहे होंगे मैंने ये लाल धागा जो ऊपर क्यों लगाया है। मैंने आपको बताया था मेरा ये ओसवाल का धागा है और ये सौ ग्राम का गोला था, तो मेरा ये धागा जो है वो ख़त्म हो गया था। मैं इसे और नहीं लाना चाहती क्योंकि काफ़ी मोटी ऊन है, तो मेरे पास थोड़ी सी वर्धमान की ऊन बची हुई थी, तो मैंने लास्ट में तीन सिलाइयाँ अपनी, मतलब छः सिलाइयाँ जो है वो रेड से बनाई है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए आगे कैसे बनाया है बताते हैं।
अब देखिए अब आते हैं हम इसकी दूसरी साइड पे। अब यहाँ पर दूसरी साइड पे, अब यहाँ से मैं अपना इस पे धागा लगाऊंगी इस तरह से। देखिए इसको थोड़ा सा ज़्यादा लगाइए इस तरह। ये धागा अपनी साइड किया और ये सारे मैंने उल्टे बनाने हैं, ठीक है? तो यहाँ पर मेरे 46 स्टिच थे, तो देखिए या तो आप एक स्टिच जो है वो कम भी कर सकते हैं, लेकिन मैं कम नहीं करूँगी। तो देखिए मैं लास्ट में पहुँच गई हूँ, तो यहाँ से देखिए यहाँ से इसे उठा लीजिए और यहाँ एक हमारा ये घर बढ़ गया है, फंदा बढ़ गया है, ये देखिए लास्ट का और ये लास्ट का सीधा, ठीक है। अब मेरे दोनों तरफ इधर भी 47 स्टिचेस है और इधर भी 47 स्टिचेस है। अब आती हूँ मैं इसकी रॉन्ग साइड पे इधर से, ठीक है। तो जिस तरह से मैंने यहाँ पर बनाया, देखिए ये सेम इसी तरह से मैं यहाँ पर बनाऊंगी, ठीक है। तो एक दो तीन चार पाँच और एक ही छः, मैं इसकी छः सिलाइयाँ बनाती हूँ, उसके बाद आपको बताती हूँ किस तरह से मैंने आगे बनाया है। तो अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मेरी ये पांच सिलाइयाँ, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। और इसको बुनते हुए मैं यहाँ तक पहुंची हूँ, उल्टी सिलाई अपनी। अब आती हूँ मैं सीधी सिलाई पर, तो सीधी सिलाई पर मेरी छठी रो आएगी, ठीक है। और यहाँ देखिए एक दो तीन चार पाँच और छः, ये छः रो मैंने जब कंप्लीट कर ली तो उस साइड से जब मैं उल्टी सिलाई में आई हूँ तब मैंने ये जो है यहाँ पर कम किए हैं, ठीक है, चार स्टिच अपने। तो यहाँ पर मेरे ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब मैंने जो छठी सिलाई है इसमें यहाँ पर चार स्टिच जो है वो मैं कम करूँगी, ठीक है। ये देखिए इस तरह से, ये दो का एक, और इसे मुझे लूज बनाना है, ठीक है। एक दो तीन और एक ये चार, इसको वापस, ठीक है। अब पहला स्टिच इस तरह से उतारा और ये उल्टे बनाने हमें। यहाँ पर भी हमारी दस रो जो है टेन रो कंप्लीट हो गई है। अब यहाँ से गिन लेते हैं, देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक ये दस, ठीक है। तो ये जो दसवीं देखिए, अब पहले इस वाले में देखिए, ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे, यहाँ पर भी दस सिलाई कंप्लीट है। और ये जो सिलाई है ये देखिए, ये मैं इस तरह से बनाते हुए सीधी आई हूँ, ठीक है। अब ये वाली जो सिलाई है इसे बनाते हुए पहले मैं इधर से गई और अब मैं यहाँ से उल्टी बनाते हुए आई हूँ, ठीक है। तब मैं यहाँ पहुंची हूँ और दोनों सिलाइयाँ मेरी एक ही साइड पर हैं। अब मैंने यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पर अपने सात घर जो है वो बंद करने हैं, ठीक है, सात स्टिचेस। तो ये देखिए एक, और ढीले बनाने हैं ये दो तीन चार पाँच छ और ये सात, ठीक है। ये वापस, और ये देखिए इस तरह से लूज होने चाहिए ये, ठीक है। अब देखिए,
अब देखिए इन दोनों सिलाइयों को मुझे इस तरह से एक ही साइड को रखना है, ठीक है। इस तरह से देखिए।
तो देखिए फ्रेंड, मैं तो इन दोनों को इकट्ठा करके इस तरह से जोड़ूँगी आपस में। अगर आप इसको इस तरह से नहीं करना चाहते हैं तो जिस तरह से देखिए मैं सात घर घटाए हैं, आप उस तरह से सारे जो स्टिच है वो घटा दीजिए, ठीक है। और उसके बाद सिलाई करके भी इसे जोड़ सकते हैं, ठीक है। तो हमने इस तरह से किया है, तो चलिए इसे जोड़ते हैं।
या तो आप दस नंबर की सिलाई लीजिए, ले लीजिए इसे घटाने के लिए, नहीं तो अगर आप लूज़ नहीं बना सकते तो आप इसमें नौ नंबर की सिलाई जो है यहाँ घटाने के लिए लगाइए, ठीक है। तो देखिए पहला स्टिच ये और ये इस तरह से, ठीक है, इसके ऊपर से ऐसे, और हमें ये लूज रखना है, धागा टाइट नहीं करना है ज़्यादा। ये देखिए ऐसे, इस तरह से, ठीक है। इस तरह से मैं इसे सारे स्टिच जो अपने बंद कर लूँगी।
तो देखिए हमारे जो टोटल स्टिचेस थे वो 47 थे, ठीक है। 47 एक साइड और 47 दूसरी साइड। इसके बाद हमने इसमें से चार माइनस किए, फोर माइनस किए, तो हमारे बनते हैं ये 43, ठीक है। उसके बाद हमने सेवन माइनस किए तो हमारे बनते हैं 36। तो दोनों सिलाइयों में जो मैं ये घटा रही हूँ इसमें हमारे 46 एक सिलाई में और 46 जो है वो दूसरी सिलाई में स्टिच है, ठीक है।
तो अब देखिए यहाँ पर, यहाँ मैं इसे बंद कर लूँगी, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। तो ये मैंने कम इसलिए काटा क्योंकि मैं इसको ग्रीन से सिलूंगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो यहाँ देखिए ये इस तरह से बंद हो गया हमारा, ये देखिए। पहले मैं इसे यहाँ से यहाँ तक सिलूंगी और उसके बाद इसे ऐसे करके सिलना है हमें, ऐसे, ठीक है। तो पहले सिल लेते हैं, फिर आपको बताती हूँ। तो देखिए पहले इसकी बैक साइड सिल लेते हैं। ये देखिए यहाँ एक मैं नॉट लगा दूंगी इस तरह से। ये देखिए अब मैं इसको सिलती जाऊंगी, एक स्टिच यहाँ से लूंगी और दूसरा इसके साथ ऐसे, ये देखिए इस तरह से।
तो अब देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ से ये सिल लिया है। अब आते हैं हम इसके अंगूठे और पंजे की तरफ, ठीक है। ये देखिए इस तरह से आपका, ये देखिए इस तरह से है। इसको यहाँ से इस तरह से खोलिए ऐसे और ऐसे, ठीक है। अब आपको ये यहाँ से इधर को सिलना है, यहाँ से ऐसे, यहाँ से ऐसे और यहाँ से इधर को, ठीक है। तो ये आपका इस साइड अंगूठा बन जाएगा और एक साइड इसका पंजा बन जाएगा। तो हम इसे सिलना स्टार्ट करते हैं। तो मेरा धागा देखिए यहाँ पर है, तो मैं इसको पहले यहीं से सिल लेती हूँ, ठीक है। तो मैं तो यहाँ से सिल रही हूँ ना, आपने इसको ऊपर से सिलते हुए आना है। मेरा धागा यहाँ पर बचा है, तो देखिए एक इधर से और एक इधर से, इस तरह से, ठीक है। एक ये साइड ली और एक हमने इसकी दूसरी साइड लेनी है, ऐसे। अब देखिए हम जब यहाँ पहुंचेंगे यहाँ पे, तो यहाँ हमने एक नॉट लगानी है इसकी, देखिए, और ये दोनों बराबर आगे से और पीछे से दोनों बराबर लेना है हमने ये, और यहाँ पर एक इस तरह से नॉट लगा देनी है, ये देखिए, ठीक है। अब इसको अगला सिल लीजिए ऐसे। अब देखिए यहाँ लास्ट में यहाँ पर इस तरह से नॉट लगा दीजिए, ठीक है। और इस धागे को ऐसे। अब हमारा ये दूसरा साइड रह गया है, तो देखिए मेरे पास यहाँ पर लाल धागा बचा है, ये मैरून वाला, तो मैं इसी से सिल लेती हूँ इसे। तो देखिए जिस जैसे हमने उस साइड सिला वैसे हमने अब इस साइड भी सिलना है इसे। तो इस तरह से मैं इसे सिलती सिलते हुए जाऊंगी और इसे बंद कर लूंगी।
तो आप मेरे और socks ke design देखना चाहते हैं तो प्लीज़ यहाँ पर क्लिक कीजिए, आपको सारे डिज़ाइन यहाँ पर मिल जाएंगे।
आप इस तरह से अंगूठे निकालिए, बहुत बढ़िया अंगूठे बनते हैं, अंगूठे जुराब है ना, अंगूठे और आपका पंजा बहुत ही अच्छा बन के आता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स इस तरह से।
ये देखिए, ठीक है, एक तरफ हमारा अंगूठा बन गया और दूसरा हमारी पंजा बन गया। तो ये देखिए दोनों मैंने इस तरह से बना के तैयार कर लिए हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं ये। ये देखिए लगते इस तरह है कि जैसे एक ही पैर के हैं, पर आप इनको जब पहनेंगे तो ये एडजस्ट हो जाते हैं। ये देखिए इस तरह से, है ना, बहुत ही सुंदर बन के तैयार हुए हैं। तो अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा है, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।
तो आज जो चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के।